नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है तेरह फरवरी, मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vinny Vinny cake and more. सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। किसान आंदोलन, पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर बैरिकेडिंग तोड़ने की कोशिश, पुलिस ने ड्रोन से दागे आँसू गैस के गोले। किसान आंदोलन के चलते ट्रैफिक जाम पर सीजेआई की टिप्पणी। राज्यसभा चुनाव, भजन लाल ने साधे एक तीर से कई निशाने, राजे को फिर झटका। पूर्व सीएम गहलोत की तबीयत में सुधार, लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटे। राजस्थान में आज बारिश का अलर्ट, जयपुर, बीकानेर व गंगानगर में बादल छाए। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। पंजाब से किसानों का दिल्ली कूच शुरू हो गया है। 12 फरवरी की रात चंडीगढ़ में साढ़े पांच घंटे चली मीटिंग में किसान नेताओं और केंद्रीय मंत्रियों के बीच न्यूनतम समर्थन मूल्य, एमएसपी गारंटी कानून और कर्ज माफी पर सहमति नहीं बन पाई थी। किसान मजदूर मोर्चा के संयोजक सरवण सिंह पंधेर ने कहा कि सरकार के मन में खोट है, वह सिर्फ टाइम पास करना चाहती है। हम सरकार के प्रस्ताव पर विचार करेंगे, लेकिन आंदोलन पर कायम है। आंदोलन को देखते हुए दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के बॉर्डर सील हैं। हरियाणा के सात और राजस्थान के तीन जिलों में इंटरनेट बंद है। पंद्रह जिलों में धारा एक लागू की गई है। किसान आंदोलन के चलते दिल्ली एनसीआर में ट्रैफिक की परेशानी पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने बड़ी टिप्पणी की है। बता दें कि बार एसोसिएशन के अध्यक्ष आदिश अग्रवाल ने सीजेआई को पत्र लिखकर कहा था कि किसानों के इस आंदोलन के खिलाफ उन्हें स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। इसमें आम लोगों को काफी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। इस पर सीजेआई ने कहा कि अगर आने जाने में वकीलों को परेशानी हो तो मुझे बताएं, हम देख लेंगे। बार एसोसिएशन ने किसानों के दिल्ली चलो मार्च का स्वतः संज्ञान लेने का आग्रह किया था। राजस्थान में राज्यसभा चुनाव के लिए bjp ने चुन्नी लाल गरासिया और मदन राठौड़ को उम्मीदवार बनाकर ओबीसी एवं आदिवासी पर बड़ा दांव खेला है। इन दोनों उम्मीदवारों की घोषणा से साफ जाहिर है कि सीएम भजन लाल की ही चली है। पूर्व सीएम vasundhara raje के समर्थकों, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अशोक परनामी, पूर्व मंत्री प्रभुदयाल सैनी और राजपाल सिंह शेखावत को तगड़ा झटका लगा है। राजे को उम्मीद थी कि विधानसभा चुनाव में टिकट कटने के बाद पार्टी उन्हें राज्यसभा का टिकट दे सकती है। सियासी जानकारों का कहना है कि राजे की अनदेखी से पार्टी को बड़ा नुकसान हो सकता है। राजस्थान के पूर्व सीएम ashok gehlot की तबीयत में अब सुधार है। अब गहलोत फिर लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। गहलोत अभी घर से ही होमवर्क कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव को लेकर राजस्थान में दावेदारों को लेकर एक्सरसाइज हो चुकी है, लेकिन अब लास्ट स्टेज पर एक्सरसाइज हो रही है। अब गहलोत खुद कई पूर्व मंत्रियों व बड़े नेताओं से बात कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव को लेकर उनसे मंशा पूछ रहे हैं। लोकसभा चुनाव में प्रत्याशियों को लेकर दिल्ली में 16-17 फरवरी को बैठक होने जा रही है। इसमें उम्मीदवारों के नामों को लेकर मंथन होगा। हर सीट से दो या तीन नाम पैनल में रखे गए हैं। बताया जा रहा है कि राजस्थान में आठ सीटों पर नाम फाइनल हो चुके हैं, इनकी महज घोषणा बाकी है।
राजस्थान के उत्तर पश्चिम के जिलों में आज हल्की बारिश या बूंदाबांदी हो सकती है। हल्के प्रभाव के पश्चिमी विक्षोभ के कारण बीकानेर, गंगानगर के एरिया में बादल छा सकते हैं। आज चूरू, गंगानगर के एरिया में सुबह कोहरा भी छाया रहा। जयपुर, अलवर, भरतपुर, चूरू, हनुमानगढ़ में हल्के बादल रहेंगे। मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक कल से तीन दिन तक प्रदेश में मौसम साफ रहने की संभावना है। 17-18 फरवरी से मौसम में फिर से बदलाव देखने को मिल सकता है। जेईई मेंस का रिजल्ट जारी हो गया है। कोटा कोचिंग के संस्थानों की देश भर में धूम मची है। कोटा कोचिंग के कई स्टूडेंट्स को परीक्षा में 100 परसेंटाइल मिले हैं। कई स्टूडेंट्स को 300 में से 300 का परफेक्ट स्कोर मिला है। यह परीक्षा बारह लाख इकतीस हजार छात्रों ने दी थी। राजस्थान हाई कोर्ट ने एक अहम आदेश देते हुए कहा है कि मोबाइल टावर स्थापित करने से जुड़ा मामला जन उपयोगी सेवाओं में नहीं आता है। ऐसे में स्थायी लोक अदालत को इससे जुड़े मामलों को सुनवाई का हक नहीं है। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने स्थायी लोक अदालत जयपुर के गत 29 मई के आदेश को रद्द कर दिया है, जिसके तहत जेडीए को मोबाइल टावर को हटाकर कार्रवाई में खर्च की गई राशि को मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनी से वसूल करने के आदेश दिए गए थे। अदालत ने जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित जिला टेलीकॉम कमेटी को कहा है कि वह दोनों पक्षों को सुनकर और प्रकरण में दी गई जेडीए की एनओसी व राज्य सरकार के शिकायत निस्तारण के आदेश को ध्यान में रखते हुए मामले का तीन माह में निस्तारण करे। जयपुर निगम ग्रेटर वित्तीय सलाहकार हरि सिंह मीना को नोटिस दिया गया है। मेयर डॉक्टर सौम्या गुर्जर की अनुशंसा पर ग्रेटर निगम आयुक्त रुक्मणी रियार ने यह नोटिस थमाया है। पिछले दिनों डॉक्टर सौम्या ने एक फाइल चलाई थी। 2020-21 की बैलेंस शीट तीन साल देरी से प्रस्तुत करने पर यह कार्रवाई की गई है। हिंदी सिनेमा के दिग्गज अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को सोमवार दोपहर को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। अभिनेता कोलकाता के एक निजी अस्पताल में भर्ती थे, जहां उनका इलाज चल रहा था। इससे पहले खबर आई थी कि अभिनेता की सेहत में तेजी से सुधार हो रहा है और उन्हें जल्द छुट्टी मिल जाएगी। अस्पताल से छुट्टी मिलने के बाद मिथुन ने मीडिया से बातचीत में खुलासा किया कि जब वह स्थिर हो गए तो प्रधानमंत्री narendra modi ने उन्हें फोन करके उनका हालचाल जाना था। मिथुन ने कहा कि अपने स्वास्थ्य का ख्याल न रखने के लिए उन्हें डांट पड़ी थी। अजमेर में सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में बुधवार को बसंत पहुंचेगा। बरसों पुरानी परंपरा के अनुसार शाही चौकी के कव्वाल सूफियाना कलाम पेश करते हुए दरगाह में बसंत पेश करेंगे। बसंत का जुलूस सुबह नौ बजे दरगाह के मुख्य द्वार निजाम गेट से रवाना होगा। इसमें शाही कव्वाल अमजद हुसैन, अख्तर हुसैन और उनके साथी हाथों में फूलों का गुलदस्ता लिए और बसंत के गीत गाते हुए चलेंगे। बसंत का जुलूस बुलंद दरवाजा शाहजहानी गेट होते हुए अहाता ए नूर पहुंचेगा। शाही कव्वाल आस्ताना शरीफ में जाकर मजार शरीफ पर फूलों का गुलदस्ता पेश करेंगे। इसमें विभिन्न धर्मों के लोग शामिल होंगे। राजस्थान सरकार ने 8 फरवरी को पेश बजट में गुड़ व चीनी पर मंडी टैक्स समाप्त कर दिया, लेकिन आपको जानकर ताज्जुब होगा कि भीलवाड़ा कृषि उपज मंडी पहले से ही इस टैक्स की वसूली बंद कर चुकी है। वित्त वर्ष 2023-24 में भीलवाड़ा मंडी में गुड़ चीनी टैक्स का एक भी रुपया नहीं आया। हालांकि यह भी पता चला कि टैक्स बचाने के लिए कारोबारियों ने बीच की गली निकाल रखी है। वे मंडी के बजाय माल बाहर रखवा कर बेच रहे हैं।
भीलवाड़ा मंडी में गुड़ चीनी के दो दर्जन से अधिक व्यापारी हैं। वर्ष 2019-20 में भीलवाड़ा मंडी को गुड़ चीनी से लगभग डेढ़ करोड़ रुपए टैक्स मिला था। राजस्थान में पूर्ववर्ती गहलोत सरकार के दौरान नियुक्त राजीव गांधी युवा मित्रों का आंदोलन गरमाने लगा है। नौकरी बहाली की मांग को लेकर कुछ महिला मित्र कुछ दिनों से कैबिनेट मंत्री डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा के जयपुर स्थित आवास के बाहर पड़ाव डाले बैठने को मजबूर हो गए। सोमवार देर रात पुलिस ने मौके पर पहुंचकर इन्हें मंत्री के आवास से खदेड़ने की कार्रवाई की। इस दौरान हड़कंप की स्थिति बन गई। पुलिस इन महिला मित्रों को वहां से अपने वाहनों में बिठाकर अन्यत्र स्थान पर ले गई। इन महिला मित्रों पर पुलिस की कार्रवाई का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। गुर्जर गौड़ ब्राह्मण समाज झालावाड़ अध्यक्ष राजेंद्र जोशी की ओर से 10 फरवरी को समाज की बहुउद्देशीय हितकारिणी समिति झालावाड़ अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद अध्यक्ष पद के लिए चुनाव की घोषणा की गई है। चुनाव कराने के लिए सुभाष क्षोत्रिय और अमितोष आचार्य को चुनाव अधिकारी नियुक्त किया है। इनकी देखरेख में 18 फरवरी 2024 रविवार को मंगलपुरा टेक गौतम भवन में चुनाव संपन्न करवाया जाएगा। इनमें प्रातः नौ से साढ़े नौ बजे तक पर्चा भरवाया जाएगा। नामांकन पत्रों की जांच के बाद 10 बजे से 2 बजे तक मतदान करवाए जाएंगे। जैसलमेर जिले के हड्डा गांव के पास स्थित हकीम खान की ढाणी में दो झोपड़ियों में अचानक आग लग जाने से हड़कंप मच गया। ग्रामीणों ने आग बुझाने के प्रयास किए और नगर परिषद की फायर ब्रिगेड को सूचना देकर मौके पर बुलाया। मौके पर पहुंची नगर परिषद की दमकल ने करीब एक घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। आग से दोनों झोपड़ियों में रखा घरेलू सामान, सोने चांदी के गहने व करीब तीन लाख रुपए की रकम जल गई। हालांकि आग लगने के कारणों का खुलासा नहीं हो पाया। फायरमैन महिपाल सिंह ने बताया कि हवा तेज होने के कारण आग पास में ही बनी मोयब खान की झोपड़ी में भी पहुंच गई। आग लगती देख ग्रामीणों ने आग बुझाने के प्रयास तेज किए। स्थिति नियंत्रण से बाहर होती देख दमकल को सूचित किया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।